हलो फ्रेंड्स तो चलिए हम देख रहे थे अपनी माइक्रो वाइलोजी की यूनिट फिप ये हमारी लाइट यूनिट है और ये हमारा है पार्ट थ्री तो आज की वीडियो में हमारा टॉपिक रहेगा सोर्स एंड टाइपस ऑफ माइक्रो बियल कॉंटमिनेशन तो इस जो ह वीडियो कवर कर चुके हैं वो आप जाके देख सकते हैं बागी फ्रेंड्स आपको कोई भी नोट्स चाहिए हो कोई वीडियो चाहिए हो भी फार्मी से रिलिटेड तो आप डिस्क्रिप्शन जरूर बिजिस करें टेलिग्राम पर आपको सारे नोट्स मिलेंगे और माइक्रो और गनिस्प की बज़ाए से हमारे जो प्रोडक्ट थे क्राव हूजाते है उसी को यहां हमने discuss करना है किस तरह करना कि कौन-कौन से microorganism है और कौन-कौन सी जगा पर किस-किस तरीके से कौन-कौन से source होते हैं इन सब के बारे में हमको discuss करना है कि ऐसी क्या चीज़ा है जिसकी वेशने हमारी चीज़ा जो है खराब हो जाती है माइक्रोप्स की बज़ा से चो चलिए पहला हमारा यहां पर टाइप से atmosphere तो atmosphere तो हम अगर यह आँख बंद करें कोई पूचे तब भी कोई बता सकता है कि सबसे जादा माइक्रोप्स का कोई भी सोर्स है स्रोथ है या कोई भी कुछ भी है तो वो हमारा atmosphere यानकी environment क्योंकि environment देखा दा है तो बहुत ही जादा मतलब अनंत है वो तो पता ही है सबको और उसमें इतने तरह के बैक्टेरिया बाइरस सब कुछ है वो हमारे environment में प्रिजेंट होते हैं तो सबसे अच्छा जो हमारा सोर्स है माइक्रोप्स के लिए वो हमारा क्या है environment मतलब environments के जरिये environment से होते हुए वो हमारे हर तरफ पहुंच जाते हैं अब कौन कौन सी जग है क्या क्या पहुंचते हैं जैसे आप example समझिए atmosphere है तो atmosphere में अगर हम गए बाहर और हम बाहर निकल गए तो जो हमारी bacteria होंगे वो हमारे कोई हाथ पे चिपक जाएगा कोई हमारी skin पे चिपक जाएगा कोई यह water के जो content होते हैं न कभी कि सिर पे थोड़ी तोड़ी proplate आते हैं और moisture के अंदर भी कुछ-कुछ bacteria present होते हैं तो इतनी सारी तरह से आपने देखा कि bacteria हम लोग के बाड़ी पे ही चिपक गए आके तो जो भी कोई भी production होगी preparation होगी कुछ भी होगा pharmaceutical अगर वो environment atmosphere के संपर्क में आएगा contact में आएगा तो उस पे chance बहुत होते हैं कि क पर जाके attach हो जाएगा और वो microbes क्या करेगा फिर उसको spoil कर देगा खराब कर देगा तो इसलिए हमारे सबसे ज्यादा chance होते हैं वो हमारे atmosphere में होते हैं तो हमारा जो preparation होती है pharmaceutical की उसमें यह कब होते हैं कि यह हमारी बगएर के संपर्क में contact में आते हैं जैसे हम कोई भी हमार product है उसको हम handle कर रहे हैं मतलब रखना उसकी material की dispensing कर रहे हैं blending कर रहे हैं या formulation वरी उसके बनाने के दौरान इसको रखने के दौरान इसको बेचने के दौरान इन सब जो चीज़ें हो रही है इसके बीच में हमारे माइक्रोस का chance होता है कि वो उसमें जाके कागरे contaminant हो है किसी में ऐसे foreign medical का आजाना जो हमको नहीं चाहिए हो जैसे आप यह मानिए आपके दूद में मक्ही गिर गई तो उस दूद के लिए आपकी जो मक्ही है वो एक तरह से यह हम कहेंगे कि दूद हमारा contaminated हो गया मतलब उसमें एक ऐसा particle ऐसी चीज़ आ गई जो हमको नहीं चा को क्या करते हैं जब भी मतलब जो microbes हैं जो हमारे atmosphere के द्वारा mostly attached होते हैं वह हमारे होते हैं bacteria यह फंजाइच हो जाते हैं और फिर उस product क्या करते हैं खराब कर देते हैं स्पॉयल कर देते हैं तो यह हमारा bacteria virus कुछ भी हो गया उसके लिए जो main हमारा source होता है उसकी growth के लिए वो हमारा क्या होता है water हम लोगे लिए कहते हैं जल ही जीवन है तो पानी हम लोगे लिए जैसे जीवन है बैसे ही और भी सभी चीज़ों के लिए पानी एक बहुत ही अच्छा important growth factor होता है और पानी सबको चाहिए ही चाहिए तो अगर जहां जहां पर पानी present होगा water present होगा वहां से कोई भी microbes का आना बहुत ही ज्यादा easy हो जाता है और बहुत ज्यादा chance भी होते हैं क्योंकि water हमारा क्या important source होता है micro organism की growth के लिए तो जहां जहां हमारे water होगा वहां इसके chance भढ़ जाते हैं तो व हम पानी का यूज करते हैं तो इतने सारी चीज़ों का यूज करते हैं तो अगर अगर ऐसा हुआ कि उस पानी में कोई से micro organism present हुआ तब तो वो हमारे जो micro organism अगर उसमें present हुआ पानी में किसी में तो उसके द्वारा जो हम product बनाएंगे वो भी तो हमारा contaminant हो जाएगा तो ह हमारा water के द्वारा क्या हो रहा है कि हमारे जो चीज़ें हैं जो हमारे pharmaceutical product हैं वो भी contaminant हो जाते हैं example कौन-कौन से bacteria जो virus हैं जो हमारे water के द्वारा लग सकते हैं एक हमारा streptococcus facelas है sedomonas है इसका एक example मैंने पिछली वीडियो में बताया भी था तो इतने सारे हमारे यह होते हैं आप कुछ मतलब तयार कर रहे हैं जैसे आप यह समझिए कि आप यहां पर सीरफ बना रहे हैं आप सीरफ बनाने के लिए आपको कहा चाहिए एक्जामपल लेने तो हमको स्क्रोज हो गया मीठे के लिए हमको water चाहिए content कुछ man API अगर कोई drug डालते वो चाहिए तो अगर हम ऐसा कर रहे हैं कि जो हम ड्रग यह बना रहे हैं पूरा सीरफ अगर इसमें हम कहें कि सुक्रोज में हम क्या करते थोड़ी से अगर bacteria मिल जाए कैसे भी यह यह बाटर जो हम यूज कर रहे हैं इसमें कोई भी हमारे bacteria pseudomonas लग गया तो अब यह हमारा raw material यह बनाने के लिए होते हैं वह हमारे क्या होते हैं अगर उसमें कोई हमारा bacteria virus पहुंच किया तो वह हमारे पूरे पूरे product को क्या करेगा spoil कर देगा या खराब कर देगा तो यह भी एक तरह से क्या है बहुत अच्छा मतलब सुरोथ होता है अब जैसे example समझे product हमारे कुछ animal sources से जैसे आते gelatin है pan चीज़ा क्या होते हैं हमारी animal source के जरी हमारे एंटर कर जाती है फार्मसेटिकल प्रोडक्ट में कोछ हमारे plant और हम देखें जैसे अगार है इसका नाम तो आपने सुनाई होगा स्टार्च हो गया ऐसे सी हो गया तो यह सब चीज हमारी क्या है फार्मसेटिकल की production में helpful होती ह है तो अगर कोई भी हमारी एक और यह अगर आपको बता है बैक्टिरिया वागरा के लिए भी बहुत जाता helpful होता है तो अगर कोई बैक्टिरिया वाइरस अगर इन में घुश जाएगा तो वह हमारे फार्मसेटिकल के प्रोड़क्ट को भी खराब कर देगा तो यह सब इस चोटी-मोटी हरकता है जिससे हमारा प्रोड़क्ट कॉन्टमिनेट हो सकता है जैसे ग्जांपल समझेए उसने वह ऊपर यह कवर करने वाला एक वह लगा होता है अगर उसने वह नहीं लगाया तो क्या पता कोई प्रोड़क्ट जो हम बना रहें उसमें कोई बाल उसका कौन-कौन से बैक्टेरिया होते हैं जो लग सकते हैं जैसे नेचरल इसकिन फ्लोरा है हमारा यानकि यह हमारे इसकिन पर कुछ-कुछ ऐसे सूच में जीव ऐसे माइक्रोब्स होते हैं जो क्या होते हैं जो क्या होते हैं इसकिन पर अटेच होते हैं और वह जाके हमारे उसम क्योंकि जो हमारे equipment utensil यह चीज़े होती हैं यह हमारी processing holding handling यानि कि जो हम formulation करते हैं product बनाते हैं उन समय equipment का यूज जरू करते हैं तो अगर उस equipment में कोई साफ नहीं है improper cleaning है या हम जिस पानी से यूज करें वो proper नहीं है या उसकी जो बनावट है वो ठीक नहीं है तो इन सब बज होगा जब भी हम किसी product को जैसे हमने product बना इसको पैक करते हैं तो packing क्या करेगी एक तो इसको store करने का काम करेगी दूसरी क्या करेगी इसको prevent करने का काम करेगी अब prevent किससे करती है कोई बाहर जैसे कहते है न keep distance मतलब इसको धूप में direct sunlight की speed में याना चाहिए इसको ठंडे म में रखना चाहिए है यह हमारे को चैसे storage और packing के मतलब होते है रूल कि इसको हम ऐसे रखेंगे दूसरा बाइक जो microbes organism होते हैं उनसे हमको इसको दूर रखना होता मतलब इस तरह हमें इसको पैक करना है कि कोई भी बात जैसे हमारे यह पैक है अच्छे से कोई भी micro organism इसके अ preparation करते हैं product अपने बनाते हैं तो कई वार ऐसा होता है कि उनकी दीवारों में जैसे कोई छेद हो गया या कहीं पे कोई दरार आ गई कोई टूट गया तो उसके अंदर हमारे जो bacteria होते हैं वो क्या करते हैं अपने आपको पनफ नहीं बोलते हैं हिंदी में पनफ लेते मतलब उसमें create कर लेते हैं अपनी संख्याओं को बढ़ा लेते हैं और फिर क्या करते हैं वो हमारे उस product में जाके enter कर जाएंगे और उसमें क्या करेंगे हमारे product को खराब कर देंगे तो हमको यह भी खासकर ध्यान रखना है कि जो हमारी buildings होती है वो सब हमारी बहुत ही अच्छे स को भी खराब कर सकती हैं तो यह हमारे आज का topic simple हो गया पहला कि हमारा क्या था source of type of microbiological क्या था हमारा source and type of microbial contamination अब हम अपना दूसरा समझते हैं दूसरा आज का हमारा टॉपिक है assessment of microbial contamination and spoilers अब इस words से अगर हम समझे assessment of microbial contamination यान कि अभी हमने जो पढ़ा था microbial contamination हमारी हो रही हुआ है कैसे हम उसको पहचाने कि यह चीज़ खराब है कि अच्छी है जैसे एक घर का example ले लेते हैं आपकी कोई सब्जी है वो बासी हो गई मतलब खराब हो गई लग गए दो तीन दिन हो गई अब आपने उसको पहचाना कैसे आपने क्या कि उसको जब आपने या तो खाके देख लेते हैं तो कहते हैं अरे खटी सी लग रही अच्छी नहीं लग रही या हम उसको ऐसे smell करते हैं उसको सूमते हैं तो हमको लगा दगता है कुछ मतलब अ formulation है जिसको हमें चेक करना है वो हमारे या तो खराब हो चुका इसमें कोई physical change हो गया होगा या उसमें कोई chemical change हो गया होगा जैसे example समझे कोई हमारा दिखने में कुछ इस तरह का है इस तरह का है या हमारी कोई सब्जी वह हमारी yellow color की है लेकिन क्या हुआ जब वो खराब कि इसमें कुछ बदला होगा है और हमारी खर्याब हो गई है chemical जैसे आपने समझे smell आने लग गई एकदम आपको कि अजीव सी smell आ रही है जीव सा टेस्ट हो गया तो इन सब चीजों से आपने पता लगा है कि कोई चीज हमारी क्या हो रही है खराब हो गई है अब यहां पर से बहुत बार मतलब पिछले हम वीडियो में कर चुके हैं अपने हमारे यह साइज सेकंड थर्ड यूनिट में था उसमें हमने यह देखा था कि जो हमारा प्रोडक्ट हमने स्टेरिलाजिशन के द्वारा साफ किया है उस पर कोई माइक्रो और्गनिस्ट है तो नहीं है तो stylcommittee को यह बता देगा कि इसमें कोई मैक्रो और्गनिस्म है की नहीं होगा तब तो यह हमारा साफ है और होगा मतलब इसमें कोई माइक्रोइल कॉन्टामनिशन है तो यह हमारे इसLord करते हैं बस इसके लिए साफधानी जो हमारी होती है वह वह हमको यह देनी होते कि जब भी ह हम इसको टेस्ट करें तो उस तोरा यह नहों कि जो ऑपरेटर है या उसके दोरा उसमें मतलब दौरान यानि कि दूरिंग टेस्ट उसमें कोई द्यान रखना पड़ता है तो बेसीकली तो जैनरल हमारा यहीं तक हाज हमारे दो तरीके हैं कुछ दो तरीके और हम इसमें देख लेब देख हम test करने के लिए हमारे u i bikry Ads कर ने के लिए होते हैं इसके द्वारा हम पता लगाते हैं कि कोई भी जो हमारा प्रोडक्ट है उसके अंदर हमारे पैथोंस हैं यहको आफ करने के लिए होते हैं अम्हारी आते हैं चौहते इस्टी में सन ऑ पाइरोजन तो पाइरोजन हमारे वह हमारे बैक्टेरिया बाइरस होते हैं जो हमारे क्या करते हैं फीवर को क्रियेट करते हैं मतलब हमारी बॉड़ी में अगर आजा है तो हमारी बॉड़ी का टेंप्रेचर भढ़ जाएगा तो यह टेंप कैसे किया गया तो वह रैविट के ऊपर किया गया रैविट खरगोस होते है ना जो तो वहां क्या किया था इने पर मतलब वह पहले apply किये था थे पाइर इनका day by day period by degree मतलब daily check किये था था कि इनका temperature कितना increase था कितना degree होता हमें इतना ही यहाँ पर लिघना है फिर हमारा एक होता था इसमें क्या होता है इसका पहले नाम है अजीव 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 से पड़े हुए है तो यह क्या करता है एक M.O. o side lie SET ko मतलब release करता है यह और उसी पर हम क्या करते है उसको हमे एक कंटेदर में ले ले लेते हूँ जैसे इस ने हमारा release किया यह हम यहाँ पर सड्य यहाँ यह यहां पर यहाँ पर हम यह हमारा M.O. horse crab बहुत नावजीब है उसके बाद हम यहां पर ले लेते हैं अपने pyrogens बाला sample तो हम pyrogens sample को पहले किसी में create कर लेते हैं यहां पर हम उस sample में ले लेते हैं फिर हम उसको हम इसमें enter कर देंगे उसके बाद क्या होगा यह pyrogens हमारे जहां करता क्या है जो हमारे यह lysis product है इसमें gel formation कर देता है तो अगर ऐसा होता है इस चीज़ से हमें पता लगता है कि इसमें pyrogens है और ऐसा नहीं होता तब हम कहींगे इसमें pyrogens नहीं है तो इन सब चीजों से हम यहाँ पर पता लगाते हैं कि कोई हमारा microbial contamination है की नहीं है I hope आप लोग को यह सारा कुछ समझ आ गया होगा अगर फिर भी आपको कोई भी doubt होता है तो आप हमको comment करके पूछ सकते हैं आपको notes बगरा जो कुछ होंगे आपको description box में मिल जाएंगे telegram पर आपको सारा कुछ मिल जाएगा website पर आपको सारा कुछ मिल जाएगा और channel के अंदर सारे आपको videos मिल जाएगी तो मिलते हैं आप से बहुत जल्द तब तक लिए thank you, take care, bye bye